दो या दो से अधिक राज्यों के बीच जो होने वाले विवाद हैं, इनके भी निपटारा करता है। एक उदाहरण के रूप में देखते हैं, जैसे छत्तीसगढ़ और उड़ीसा के बीच में हमेशा ही महानदी में जल विवाद को लेके चर्चाएँ होते रहती हैं। तो इस प्रकार की जो विवादें हैं, इसका निपटारा जो है सर्वोच्च न्यायालय करती है। इसी प्रकार से तमिलनाडु और कर्नाटका के बीच में जो कावेरी जल विवाद है, इसका भी अंतिम निर्णय जो है सर्वोच्च न्यायालय द्वारा दिया जाता है। तो इस प्रकार से दो राज्यों या दो से अधिक राज्यों के बीच में अगर कोई विवाद है तो उसका निपटारा का कार्य जो है सर्वोच्च न्यायालय करती है। और अगर सर्वोच्च न्यायालय को लगता है कि कोई उच्च न्यायालय अपने अधिकार क्षेत्र के बाहर जाके कार्य की है तो उस पर उच्च सर्वोच्च न्यायालय हस्तक्षेप भी कर सकती है। जैसे अभी हाल फ़िलहाल की घटना में हम देखते हैं कि जिस प्रकार से मणिपुर में स्थिति निर्मित हुई, अराजकता की स्थिति, उसमें सुप्रीम कोर्ट ने स्वयं संज्ञान लेते हुए कहा सरकार से कि भाई आप इस पर तत्काल कार्रवाई करें और हमें सूचित करें। तो इस प्रकार से सर्वोच्च न्यायालय में हम न्यायिक सक्रियता को देख सकते हैं कि सर्वोच्च न्यायालय हमेशा सक्रिय रहता है और लोगों को न्याय देने का कार्य करता है। अब बात करते हैं उच्च न्यायालय का। तो संविधान के अनुच्छेद 214 में कहा गया है कि प्रत्येक राज्य या एक से अधिक राज्यों के लिए एक उच्च न्यायालय हो सकता है। हाल फ़िलहाल में पूरे देश में 25 उच्च न्यायालय कार्य कर रही है। सन 2001 में राज्य निर्माण के बाद छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय की स्थापना 2001 में बिलासपुर में किया गया। इस उच्च न्यायालय में हाल फ़िलहाल में 18 न्यायाधीशों की संख्या है, अर्थात एक मुख्य न्यायाधीश और 17 अन्य न्यायाधीश। वर्तमान में न्यायमूर्ति रमेश सिन्हा बिलासपुर उच्च न्यायालय के न्यायाधीश हैं। इनकी नियुक्ति उसी तरीके से कॉलेजियम माध्यम के तहत स्वीकृति के उपरांत राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। इनका जो सेवानिवृत्ति का वर्ष होता है वो बैसठ है, जबकि सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की उम्र जो है पैंसठ है और इनका जो है बैसठ है। तो इस प्रकार से उच्च न्यायालय कार्य करती है। उच्च न्यायालय भी मानव अधिकारों को संरक्षण प्रदान करती है, राज्य के नागरिकों को निःशुल्क विधिक सेवाएँ प्रदान करती है। अगर कोई व्यक्ति जो न्यायालयीन प्रक्रिया में फंसा हुआ है, अगर उसके पास वकील करने की व्यवस्था नहीं है तो ऐसे प्रकरणों के लिए ऐसे आम जनों को सरकारी वकील मुहैया कराई जाती है। इसी प्रकार से निचली अदालतें अगर कोई फैसले लेती है जिला स्तर पे तो ऐसे फैसलों को भी आप सर्वोच्च न्यायालय में, उच्च न्यायालय में जो है चुनौती दे सकते हैं। आगे जो भी राज्य के क्षेत्राधिकार में आने वाले जो भी प्रकरण होंगे, ऐसे प्रकरणों को उच्च न्यायालय जो है देखती है या उस पर निर्णय देती है। इसी प्रकार से जिला स्तर पे जिला न्यायालय की जिला अदालतों का गठन किया गया है। इसमें प्रथम और द्वितीय श्रेणी के न्यायाधीश होते हैं जो जिला स्तर पर होने वाली विवादों का निपटारा करती है। ये इन न्यायालयों में दो प्रकार के मुकदमे देखने को मिलता है, पहला दीवानी और दूसरा फौजदारी। दीवानी मुकदमे जो संपत्ति, पारिवारिक विवाद, पति पत्नी का तलाक या संपत्ति का बंटवारा जैसे विषयों पर आधारित होता है। वहीं जो फौजदारी मुकदमे होते हैं वो मारपीट, लड़ाई झगड़े इससे संबंधित होते हैं। इस प्रकार से दो अलग-अलग प्रकार से न्यायिक व्यवस्था को बांटा गया है और उन जिला न्यायालयों के अधीनस्थ जो है अधीनस्थ न्यायालय कार्य करती है, जो छोटे-छोटे मुकदमे जो होते हैं उनका निपटारा करती है। इस प्रकार से देखते हैं भारत में एक मजबूत और सशक्त न्यायिक व्यवस्था सुप्रीम कोर्ट से लेकर उच्च न्यायालय, जिला न्यायालय और अधीनस्थ न्यायालय का गठन किया गया है। इस न्यायिक प्रक्रिया का जो सबसे बड़ा उद्देश्य है कि आम लोगों को, देश के लोगों को त्वरित और सुलभ न्याय प्रदान करना। आप सभी जानते हैं कि भारतीय न्यायपालिका है तो सरल, लेकिन उसकी प्रक्रिया थोड़ी कठिन है और उसका बहुत बड़ा कारण शिक्षा का अभाव भी होता है। एक आम आदमी न्यायिक प्रक्रिया में फंसना नहीं चाहता। दूसरी ओर न्यायाधीशों की संख्या कम है, इसलिए अलग-अलग राज्यों में या सुप्रीम कोर्ट में लाखों केस आज भी पेंडिंग है। तो इस प्रकार से कई बार कई सारे विषयों पर न्याय मिलने में विलंब हो जाता है। इस प्रकार से लेकिन न्यायपालिका चाहता है, न्यायिक व्यवस्था चाहती है कि कम से कम समय में अधिक से अधिक लोगों को न्याय प्रदान किया जाए। यही भारतीय न्यायपालिका की सबसे बड़ी खूबसूरती है। भारत निर्वाचन आयोग।
देश जब आज़ाद हुआ, देश का संविधान बना, तो हमने संसदीय व्यवस्था को अपनाया और हमने शक्तियों का विकेंद्रीकरण किया। पंचायत से लेकर राज्यों तक और राज्य से लेकर केंद्र तक अलग-अलग संस्थाओं का हमने गठन किया, चाहे वो संसद हो, चाहे वो विधानसभा हो राज्यों में, चाहे वो पंचायत स्तर पर पंचायत हो। अब प्रश्न ये आया कि इतने बड़े देश में जनप्रतिनिधियों का चुनाव कैसे होगा, जनप्रतिनिधियों का चुनाव कौन करेगा? तो इन उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए भारत निर्वाचन आयोग का गठन किया गया है, जिसे हम इलेक्शन कमीशन भी कहते हैं। 25 जनवरी 1950 को भारत निर्वाचन आयोग की स्थापना की गई। इस दिन को हम प्रतिवर्ष राष्ट्रीय मतदाता दिवस के रूप में भी बनाते हैं। इस भारत निर्वाचन आयोग के हाल फिलहाल में जो मुख्य निर्वाचन आयुक्त है उनका नाम है राजीव कुमार और उनके दो और सहयोगी हैं। जब निर्वाचन आयोग का गठन हुआ 1950 में, तब से लेकर 1989 उन्नीस सौ नवासी तक मात्र एक सदस्य, मात्र एक सदस्य अर्थात सिर्फ मुख्य निर्वाचन आयुक्त हुआ करते थे जो पूरे निर्वाचन आयोग को चलाते थे। उन्नीस सौ नवासी के बाद तीन सदस्यीय निर्वाचन आयोग का व्यवस्था किया गया और जिसमें एक मुख्य निर्वाचन आयुक्त और दूसरे जो दो जो होते हैं सदस्य होते हैं या सहायक आयुक्त होते हैं। इस प्रकार से त्रि सदस्यीय निर्वाचन आयोग का गठन जो है भारत में किया गया और निर्वाचन की प्रक्रिया को वो आगे बढ़ाते हैं। अब निर्वाचन आयोग के सदस्य या आयुक्त कौन होगा? वरिष्ठ अधिकारी जिन्हें निर्वाचन का अनुभव हो, ये सरकार की सलाह पर राष्ट्रपति के द्वारा निर्वाचन आयोग के पदाधिकारियों की नियुक्ति होती है। इनका कार्यकाल छः वर्ष का होता है या पैंसठ वर्ष, अधिकतम छः वर्ष तक काम कर सकते हैं या पैंसठ वर्ष रिटायरमेंट की अवधि तक काम कर सकते हैं। इसी प्रकार से अगर ऐसा माना जाएगा कि इनके द्वारा असंवैधानिक कार्य या किसी प्रकार से कदाचार का कोई कार्य पाया जाता है तो इनको भी महाअभियोग के माध्यम से पद से हटाया जा सकता है। हाल ही फिलहाल में अभी तक किसी भी निर्वाचन आयुक्त को इस प्रकार से महाभियोग से हटाने की आवश्यकता नहीं पड़ी।
तो निर्वाचन आयोग करता क्या है? सामान्यतः एक आम मतदाता के मन में ये सवाल उठता है, या आम मतदाता जानता नहीं है कि निर्वाचन आयोग होता क्या है, या थोड़ा पढ़े लिखे लोग जब चुनाव का समय आता है तब देखते हैं कि भाई हाँ, निर्वाचन आयोग अब सक्रिय हो गया है। जिस प्रकार से भारत निर्वाचन आयोग है, उसी प्रकार से राज्यों में राज्य निर्वाचन आयोग भी कार्य करती है। भारत निर्वाचन आयोग मुख्य रूप से जो निर्वाचन कराती है उसमें राष्ट्रपति का निर्वाचन, उपराष्ट्रपति का निर्वाचन, राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन, लोकसभा के सदस्यों का निर्वाचन और राज्य विधानसभा के सदस्यों का निर्वाचन कराने की महती जिम्मेदारी जो होती है वो मुख्य भारत निर्वाचन आयोग के कंधों पर होती है। ये काम करता क्या है? तो इसके बहुत सारे काम हैं और क्षेत्राधिकार भी है अलग-अलग तरीके से। न्यायपालिका के, के समान ही भारत निर्वाचन आयोग के पास न्यायिक निर्णय लेने की भी क्षमता होती है। प्रायः हम एक आम आदमी पाँच साल तक न्याय भारतीय निर्वाचन आयोग को नहीं जानते, उसके कार्यों से अनभिज्ञ होता है। लेकिन जैसे ही चुनाव का समय आता है और जैसे ही सुनाई पड़ती है कि आचार संहिता लागू हो गया है, ये आचार संहिता जहां लागू होता है वहां से ही जो है, निर्वाचन आयोग जो है बड़े ही सक्रिय रूप में सामने आना शुरू कर देता है। आचार संहिता अर्थात सरकार या जो मंत्रिमंडल है उसका, उसकी शक्तियां सीमित हो जाती है, वो सिर्फ रूटीन के कार्य कर सकते हैं और निर्वाचन आयोग की भूमिका जो है महत्वपूर्ण हो जाती है। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि निर्वाचन आयोग क्या कार्य करता है। तो निर्वाचन आयोग मतदाता सूची तैयार करता है, पूरे देश भर के मतदाताओं की सूची तैयार करता है, अलग-अलग राज्यों की, अलग-अलग जिलों की, अलग-अलग लोकसभा क्षेत्रवार, विधानसभा क्षेत्रवार, अलग-अलग बूथ के आधार पर, क्योंकि मतदान जो होता है वो बूथ के आधार पे होता है। तो इस प्रकार से निर-, निर्वाचन आयोग द्वारा मतदाता सूची तैयार की जाती है। समय-समय पर कैंप लगाए जाते हैं कि जो युवा जो वयस्क हो चुके हैं, जिन्होंने इक्कीस व अट्ठारह वर्ष की आयु पूर्ण कर ली है, वो मतदाता सूची में अपना नाम दर्ज कराए। यहाँ पर गैर गौर करने वाली बात यह है कि 1989 के पहले तक भारत में मतदाताओं की जो न्यूनतम उम्र थी वो 21 वर्ष थी। 89 में राजीव गांधी की सरकार ने संविधान में संशोधन करते हुए इस उम्र को तीन वर्ष घटा दिया और वयस्क मताधिकार की न्यूनतम जो उम्र सीमा है उसे 18 कर दिया गया। तो हाल फ़िलहाल में वह वयस्क नागरिक जिन्होंने 18 वर्ष की आयु पूर्ण कर ली है, वो मतदाता सूची में नाम जुड़वा सकता है, मतदाता सूची से नाम हटवा सकता है, मतदाता सूची से नाम बदलवा सकता है। अगर वो कहीं और चला जाता है किसी अन्य क्षेत्र में तो नाम को वहाँ से दूसरे जगह पर स्थानांतरित भी कर सकता है। इसी प्रकार से राजनीतिक दलों को मान्यता देना, भारत में दलीय व्यवस्था है। यह लोकतंत्र की सबसे बड़ी खूबसूरती होती है कि भारत में दलीय व्यवस्था है और भारत में दलीय व्यवस्था के साथ साथ बहुदलीय व्यवस्था है। दल कौन सा? जैसे हम देखते हैं भारतीय जनता पार्टी, कांग्रेस, बहुजन समाजवादी पार्टी, समाजवादी पार्टी, राष्ट्रवादी कांग्रेस, ऐसे अनेक दल हैं। ऐसा माना जाता है कि लगभग 500-600 दल अलग अलग क्षेत्रों में कार्य कर रही है, लेकिन उनमें से पाँच सात जो है प्रमुख रूप से राष्ट्रीय दल हैं और शेष जो है क्षेत्रीय दलों की भूमिका में कार्य कर रही है। तो इन दलों को भी मान्यता देना कि कौन सा दल राष्ट्रीय दल होगा और कौन सा दल क्षेत्रीय दल होगा, इन दलों को मान्यता देने का काम जो है निर्वाचन आयोग करता है। फिर इन दलों को चुनाव चिन्ह आवंटित करना है, यह कार्य भी राजनीतिक दलों के रा, राज निर्वाचन आयोग द्वारा किया जाता है। ध्यान रखेंगे, कोई भी राजनीतिक दल अपने मर्जी से अपना चुनाव चिन्ह उपयोग नहीं कर सकता। हाँ, ये जरूर है कि जब चुनाव चिन्ह आवंटन होता है तो राज्य निर्वाचन आयोग या भारत निर्वाचन आयोग उनसे सलाह ले सकता है, उनका राय जान सकता है भाई आपकी पसंद क्या है। लेकिन किसी राजनीतिक दल को उसके पसंद का ही चुनाव चिन्ह मिले इसकी कोई बाध्यता नहीं होती। अपनी सुविधा अनुसार नियमों को ध्यान में रखते हुए भारत निर्वाचन आयोग द्वारा राष्ट्रीय और राज्य स्तरीय राजनीतिक दलों को चुनाव चिन्ह आवंटित करता है। उसी प्रकार से परिसीमन, समय समय में जनसंख्या के आधार पर विधानसभा लोकसभा क्षेत्रों का परिसीमन होता है। परिसीमन अर्थात जनसंख्या के आधार पर उन क्षेत्रों को बनाना, उनका निर्माण करना, फिर से परिसीमन करना और एसटी, एससी अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लोगों को आरक्षित करना। इसे हम संख्या के आधार पर देखें तो जैसे छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़ में कुल लोकसभा क्षेत्र 11 हैं, लेकिन इनमें से 11 में से जो चार लोकसभा क्षेत्र है, सरगुजा, रायगढ़ और नीचे के बस्तर और कांकेर, ये अनुसूचित जनजाति एसटी के लिए आरक्षित है। इसी प्रकार से जांजगीर लोकसभा क्षेत्र जो है एससी शेड्यूल कास्ट के लिए आरक्षित है। जब 2000 पहले आठ के पहले जब परिसीमन नहीं हुआ था, तब सारंगढ़ नाम का भी एक लोकसभा क्षेत्र था, वो जो है एससी के लिए आरक्षित हुआ करता था। हाल फ़िलहाल में जो कोरबा लोकसभा क्षेत्र है वो परिसीमन के बाद अस्तित्व में आया, सारंगढ़ लोकसभा विलोपित हुआ और कोरबा लोकसभा जो है वजूद में आया। इसी प्रकार से विधानसभा क्षेत्रों की बात करें तो 2008 परिसीमन के पहले तक रायपुर शहर जो आज चार विधानसभा क्षेत्रों में बटा हुआ है, उत्तर, दक्षिण, पश्चिम और ग्रामीण, ध्यान रखेंगे पूर्व नहीं है, उत्तर, दक्षिण, पश्चिम और ग्रामीण। ये विधानसभा जो है परिसीमन के पहले सिर्फ दो थी, रायपुर शहर और रायपुर ग्रामीण। इसी प्रकार से रायपुर से लगा हुआ मंदिर हसौद क्षेत्र है जो पहले अपने आप में एक पृथक विधानसभा था, लेकिन अब वो विलोपित हो चुका है। तो इसमें ध्यान देंगे कि कुल संख्या विधानसभा की 90 भी है, 90 बढ़ा नहीं है, संख्या बढ़ी नहीं है, लेकिन उसी संख्या में परिसीमन के आधार पर वर्तमान में देखते हैं तो छत्तीसगढ़ में 10 विधानसभा क्षेत्र अनुसूचित जाति के लिए और 29 विधानसभा क्षेत्र अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित है और शेष इक्यावन विधानसभा क्षेत्र जो है सामान्य है। तो इस प्रकार से क्षेत्रों का परिसीमन करना, जाति जनगणना के आधार पर उनको आरक्षित करना, ये भी निर्वाचन आयोग का महत्वपूर्ण कार्य है। इसके बाद निर्वाचन का कार्य करना, समय समय पर जिन जिन राज्यों में विधानसभा चुनाव होते हैं उन राज्यों में जो है भारत निर्वाचन आयोग निर्वाचन कराती है, लोकसभा का निर्वाचन है, राष्ट्रपति का निर्वाचन है, उपराष्ट्रपति का निर्वाचन है, राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन प्रत्येक दो वर्ष में जब वो सीटें खाली होती है। तो इस प्रकार से समय समय पर हमें निर्वाचन आयोग की ज़रूरत या उनको याद तब करते जब चुनाव आता है, लेकिन ऐसे बहुत सारे कार्य होते हैं जो वो साल भर करते रहते हैं। देश के अलग अलग राज्यों में अलग अलग क्षेत्रों में चुनाव संपन्न कराते हैं। इस प्रकार से निर्वाचन आयोग कार्य करते रहता है। इसी प्रकार से आदर्श आचार संहिता, जैसे ही किसी राज्य में निर्वाचन की तिथि घोषित होती है तो आदर्श आचार संहिता जो है लागू की जाती है। आदर्श आचार संहिता इसलिए लागू करनी पड़ती है ताकि जो सरकार सत्तासीन है वो अपने तो पदों का, अपने पावर का, अपने शक्तियों का दुरुपयोग ना करे। उनको नियंत्रित करने के लिए, उनको अंकुश करने के लिए जो है आदर्श आचार संहिता जो है लागू की जाती है। उसके बाद जो सरकार होती है, चाहे वो मंत्रिमंडल ही क्यों ना हो, उसकी जो शक्तियां हैं वो सीमित हो जाती है। विशेषकर किसी अधिकारी या कर्मचारी की नियुक्ति या उसकी स्थानांतरण स्थानांतरण जैसे मुद्दों पर जो है आचार संहिता जो है बहुत प्रभावी हो जाता है। जैसे ही किसी अधिकारी कर्मचारी पर यह आरोप लगता है कि वह आदर्श आचार संहिता का पालन नहीं करना है, कर रहा है, तो निर्वाचन आयोग उस पर कार्रवाई <coughs> कर सकती है। इसी प्रकार से समय समय पर मतदाताओं को प्रशिक्षण प्रदान करना, ब्लॉक स्तर पर, बूथ स्तर पर मतदाताओं को एकत्रित करके उन्हें बताया जाता है कि कैसे हम चुनाव में भाग ले सकते हैं। हमें यह जान जानना पड़ेगा कि भारत की जनसंख्या के हिसाब से वहाँ की जो, यहाँ की जो शिक्षा व्यवस्था है या शिक्षा का जो स्तर है वो बहुत कम है। आज भी बहुत सारे <coughs> ऐसे मतदाता हैं जो अशिक्षित हैं, कम पढ़े लिखे हैं। तो और ख़ासकर जब हम ईवीएम का प्रयोग कर रहे हैं, आज हम मतदान में वोटिंग मशीन का उपयोग कर रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में मतदाताओं का प्रशिक्षण जो है अनिवार्य हो जाता है कि मतदाताओं को ये बताया जाए कि किस प्रकार की निर्वाचन प्रणाली है, कैसे निर्वाचन होता है, कैसे आप अपने मताधिकार का प्रयोग बिना किसी भय के, ध्यान रखेंगे, निर्वाचन आयोग निष्पक्ष और स्वतंत्र निर्वाचन कराने के लिए कटिबद्ध है। इसी प्रकार से अगर किसी सांसद या विधायक की योग्यता को लेकर अगर कोई प्रश्न उठता है तो इस पर भी जो है अंतिम निर्णय निर्वाचन आयोग को लेना पड़ेगा। ये जो प्रतिनिधि होते हैं <coughs> चुनाव के समय, चाहे वो सांसद हो चाहे वो विधायक हो, जब वो चुनाव लड़ते हैं तो वो एक शपथ पत्र देते हैं और शपथ पत्र में एक विस्तृत जानकारी होती है उनके पूरी पारिवारिक और आय व्यय और बहुत सारे मुद्दों, न्यायिक प्रक्रिया, अगर उन पर कोई प्रकरण है वगैरह वगैरह बहुत सारी। तो अगर कोई बात छूट गई है कोई बात का उन्होंने उल्लेख नहीं किया है और बाद में ऐसा कोई आरोप प्रत्यारोप उस प्रत्याशी पर या उस जीते हुए विधायक और सांसद पर लगता है तो इस पर जो अंतिम निर्णय लेने का अधिकार जो है भारत निर्वाचन आयोग का है कि वो निर्णय लेगा। एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि उसके पास एक न्यायिक निर्णय की भी स्थिति रहती है। इसी प्रकार से अगर किसी निर्वाचन क्षेत्र में या किसी मतदान केंद्र में, बूथ में कुछ अनियमितता पाई गई है तो वहाँ का चुनाव, वहाँ का निर्वाचन को भी रद्द कर सकती है। उस पर आगे उपचुनाव भी कराया जा सकता है। तो इस प्रकार से या पुनः वोटिंग कराई जा सकती है। इसी प्रकार से मतगणना के समय जब प्रत्याशी अगर किसी प्रकार से मतगणना में असंतुष्ट होता है तो रिकाउंटिंग, पुनः गणना का भी व्यवस्था निर्वाचन आयोग कर सकता है। अंतिम निर्वाचन आयोग जो है राष्ट्रपति और राज्यपाल को निर्वाचन संबंधी सलाह प्रदान करता है। इस प्रकार से पूरे देश में भारत निर्वाचन आयोग बड़े ही महत्वपूर्ण भूमिका में कठिन परिश्रम करते हुए अपने कार्यों को संपादित करता है। भारत विविधताओं का देश है। अलग राज्यों की अलग अलग परिस्थिति है अलग अलग वहाँ की प्राकृतिक वातावरण है, भौगोलिक वातावरण है। कई बार निर्वाचन आयोग को निर्वाचन संपन्न कराने के लिए पहाड़ों में चढ़ना पड़ता है, उसे नदियाँ पार करनी पड़ती है, जंगलों में जाना पड़ता है और निर्वाचन आयोग का ये उद्देश्य होता है कि कोई भी मतदाता जो है अपने मताधि, मताधिकार के से वंचित ना हो, प्रत्येक मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग करे। और हाल फ़िलहाल में हम देखते हैं पूरे देश में तो लगभग आधे से अधिक पैंसठ परसेंट, सत्तर प्रतिशत मतदान जो है देखने को हमें मिलता है। हाल ही में जो छत्तीसगढ़ में मतदान हुआ उसमें पचहत्तर से छिहत्तर प्रतिशत मतदाताओं ने अपने मताधिकार का प्रयोग किया। ये काफ़ी अच्छा है। और कई एक विधानसभा, कई बूथों में तो नब्बे, पंचानवे, हंड्रेड परसेंट मतदान होता है। यह और ही उल्लेखनीय है, बड़ा अच्छी बात है। मतदाताओं में लगातार जागरूकता आ रही है और मतदाताओं को जागरूक करने का कार्य कहीं ना कहीं भारत निर्वाचन आयोग ने किया है। वो भी एक दौर था जब भारत में ये निर्वाचन आयोग या निर्वाचन प्रक्रिया पर लगातार ये उंगलियां उठते रही कि मतदान केंद्रों को कैप्चर किया, कर लिया जाता था, जो मत पेटियां थी उसको उठा के जो है बंदूक के दम पे ले जाया जाया करते थे। ऐसी बहुत सारी घटनाएं पहले हुआ करती थी और इन सबको तोड़ निकालते हुए जो है ईवीएम मशीन लाया गया। हाल फिलहाल में हमारे यहाँ जो निर्वाचन की प्रक्रिया है, पंचायतों को छोड़ दे तो बाकी शेष जगहों पर ईवीएम मशीन के माध्यम से निर्वाचन होता है। इससे उसकी साख और उसकी पारदर्शिता को मजबूती मिली है। इस प्रकार से निर्वाचन आयोग जो है पूरे देश में कार्य करती है।